तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना है ईयर टू ईयर पार्टिंग। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने ईयर टू ईयर पार्टिंग किया है, ऐसा आपको ईयर टू ईयर पार्टिंग कर लेना है। उसके बाद से आपको करना है सेंटर पार्ट, और सेंटर पार्ट के बाद से आपको साइड में एक सेक्शन निकालना है। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने यहाँ पे खजूरी सेक्शन के लिए सेक्शन निकाला है और इसको टू पार्ट में डिवाइड करके क्रॉस सेक्शन किया है। उसके बाद हमने पीछे की तरफ से एक सेक्शन लिया है और पीछे वाले सेक्शन को हमने आगे वाले सेक्शन के साथ ऐड ऑन किया है और आगे वाले सेक्शन को पीछे वाले सेक्शन के साथ ऐड ऑन किया है। तो ऐसे ही हमको करना है। अगर हम पीछे से सेक्शन लेंगे जो भी, उसको आगे वाले सेक्शन के साथ डालना है और आगे वाला जो सेक्शन लेंगे उसको पीछे वाले सेक्शन के साथ ऐड ऑन करना है। तो बेसिकली जब भी आप फिश टेल ब्रेड बनाते हैं तो ऐसे ही आपको करते, आप ऐसे ही करते हैं। अगर आप लेफ़्ट से सेक्शन लेते हैं तो राइट में ऐड ऑन करते हैं, अगर आप राइट से सेक्शन लेते हैं तो लेफ़्ट में ऐड ऑन करते हैं। और बहुत इजी ये ब्रेड बन जाती है। बस आपको बीच में एक फिंगर लगा के रखनी होती है ताकि जब भी आप ऐड ऑन करते हैं सेक्शन को वो आपस में मर्ज ना हो, इसी वजह से आपको बीच में एक फिंगर लगा के रखनी होती है। बहुत ही अच्छी ब्रेड बनती है दोस्तों, आप ये फ्रंट में दे सकते हैं और बहुत ही अच्छा इसके अंदर वॉल्यूम भी आता है। अभी जब आपकी ये ब्रेड बन जाएगी तो आप इसको बाहर की तरफ लेयर को निकालेंगे तो बहुत ही सुंदर ब्रेड दिखने को मिलेगी आपको। तो अभी आपने देखा कि हमने जो फ्रंट के सेक्शन, सेक्शन थे वो सारे हमने इसके अंदर ले लिए हैं। उसके बाद से अब हम, हम इसके अंदर कुछ भी ऐड ऑन नहीं करेंगे, जो भी हमारे ब्रेड है उसी के साथ ही हमने लेफ़्ट एंड राइट करना है। अभी आप देख रहे हैं हम लेयर को बाहर की तरफ निकाल रहे हैं ताकि जो ब्रेड है वो काफ़ी ब्रॉड नज़र आए, ये नहीं कि बिल्कुल चिपकी चिपकी एक लुक आए। चिपका हुआ लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए आप थोड़ा सा इसको बाहर की तरफ निकाल लें, थोड़ा थोड़ा निकाल लें। और जैसे कि आप देख रहे हैं जो ब्रेड हम बना रहे हैं, अब हम अलग से कोई भी सेक्शन इसके अंदर डाल नहीं रहे, कोई भी हेयर इसके अंदर ऐड ऑन नहीं कर रहे हैं। और जो सिंपल नीचे जो ब्रेड है उसी को लेयर को हम एक एक लेयर को बाहर की तरफ निकाल रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप दो दो लेयर तीन तीन लेयर पकड़ के ऐसे पकड़ के खींच रहे हैं, जो एक लेयर आपको दिखाई देती है उसी को ही आपको बाहर की तरफ पकड़ के बाहर की तरफ निकालना है।
और आपको जितनी ब्रॉड ब्रेड चाहिए उतनी आप उसको लेयर को बाहर की तरफ निकालेंगे। उसके बाद से आप दूसरी तरफ आते हैं तो दूसरी तरफ भी आप ऐसे ही कर सकते हैं। इस hairstyle में आप मांग टीका लगाते हैं तो बहुत ही सुंदर नज़र आता है, क्योंकि आपने सेंटर पार्टिंग करके hairstyle बनाया हुआ होता है। और उसके बाद से इसके अंदर जब आप ये ब्रेड बनाते हैं तो इसके अंदर वॉल्यूम भी बहुत अच्छा नज़र आता है, लेयरिंग भी अच्छी नज़र आती है। तो आप इसके अंदर जब आप मांग टीका देंगे तो बहुत ही सुंदर आपका जो hairstyle है वो दिखाई देगा। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएँ, ताकि हम कोई नई वीडियो डालें तो आपको सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों आपने फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रखा है तो मैं चाहूँगा आप वहाँ पे ज़रूर फॉलो करें। आप सभी को पता है यूट्यूब के ऊपर हमारी ओनली वीडियोस आती हैं, मगर फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हमारी हेयर स्टाइलिंग की फ़ोटोज़ और क्लासेस की अपडेट आती रहती है, तो आप फॉलो कर सकते हैं हमारे सेम इसी नाम से। डिस्प्ले पे आप देख पा रहे होंगे magic techniques by Chandra Prakash Patel, आप ये सर्च करेंगे तो आप इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पेज पे हमारा पेज मिल जाएगा, जहां आप वहां पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों हमारी दिल्ली में और कोलकाता में भी क्लासेस होती रहती है। अगर आप दिल्ली से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं और आप चाहते हैं हमसे क्लासेस करना तो आप हमें बेशक कॉल या व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और आप सेम कलकत्ता से भी हैं और कलकत्ता में चाहते हैं क्लासेस की अपडेट लेना तो आप हमें कॉल या व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं एक एक लेयर को हम बाहर की तरफ निकाल रहे हैं, सेम ऐसे ही आपको निकालना है, दो दो तीन तीन लेयर पकड़ के नहीं निकालना है। जो आपको सिंपल पहले एक लेयर दिखाई देती है उसी को पकड़ के आप बाहर की तरफ निकालें। और दोस्तों हमने बेसिक चीज़ों के ऊपर भी हमने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई है, अगर आपने नहीं देखा तो देख सकते हैं। इसी चैनल के ऊपर अपलोड किया हुआ है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप बस क्लिक करेंगे, उसके अंदर आपको लिंक्स मिल जाएंगे, आप उसको ईजिली क्लिक करके देख पाएंगे। आप सभी के लिए मैंने वहाँ पे वीडियो बनाया हुआ है। बेसिक आप सभी को पता है कि बेसिक बहुत ज़रूरी होता है। तो अभी आप देख रहे हैं हमने क्या किया है कि पीछे क्राउन सेक्शन निकाला है और इसके अंदर हम कर रहे हैं बैक कॉम। बेसिकली हम यहाँ पे पफ देंगे। अगर आप आपको नहीं चाहिए पफ तो आप पफ अवॉइड कर सकते हैं। आप यहाँ पे पफ पफ अगर देना चाहे तो दे सकते हैं, नहीं देना तो आप नहीं भी दे सकते हैं। तो हम यहाँ पे बैक कॉम कर रहे हैं और यहाँ पे हम पफ बनाएंगे। तो जैसे कि बेसिक की बात कर रहा था तो ऐसे ही बैक कॉमिंग के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है कि बैक कॉमिंग वाला पफ कैसे बनाना है। बहुत ही ईजी और सिंपल वे में आप सभी को समझाने की कोशिश की है मैंने उसके अंदर। और जैसे कि इसके अंदर बैक कॉम किया हुआ है तो इसको ईजी और आसान तरीक़ों में कैसे खोलना है, इसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कि बैक कॉम को खोलना कैसे है, बिल्कुल ही आसान तरीके में, ताकि बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि क्लाइंट आमतौर पे बैक कॉमिंग इसीलिए नहीं करवाता है क्योंकि बैक कॉम आप कर देते हैं, बाद में उनको परेशानी होती है खोलने में। मगर जब आप खोलने का तरीका अच्छे से आपको पता हो तो कभी भी आपका क्लाइंट कभी भी मना नहीं करेगा। और जैसे कि आप देख रहे हैं, नीचे वाले सेक्शन में हमने डिवाइड कर दिया है और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, थ्री लेयर चोटी बनाएंगे। जो पफ वाला सेक्शन है उसको हमने ऊपर की तरफ छोड़ दिया है और जो नीचे का सेक्शन है इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, थ्री लेयर चोटी बना रहे हैं और साइड से ओपन कर रहे हैं, लेयर को बाहर की तरफ निकाल रहे हैं। और जितना आप बाहर की तरफ निकालेंगे उतना अच्छा इसके अंदर लुक आएगा। तो आप अच्छे से बिल्कुल प्यार से इसको बाहर की तरफ निकाल लें। और आपको इसके अंदर बस सिंपल थ्री लेयर चोटी बनानी है, इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करना। और आपको ये भी hairstyle बिल्कुल ही ईजी और simple hairstyle बताने की कोशिश की है मैंने आपको। और भी ऐसी आपने मेरे वीडियोस देखी होंगी, सिंपल और इजी वीडियोस देखी होंगी। अभी हाल ही में मैंने बहुत सारी वीडियोस अपलोड किए, तो आप और भी वीडियोस देख सकते हैं, अपने क्लाइंट के ऊपर वो hairstyle दे सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि बेसिक चीज़ों के ऊपर अभी मैं जो बात कर रहा था, ऐसे ही मैंने बनाया हुआ है कि जैसे कि आप सभी को पता है कि hairstyling में बहुत सारे प्रोडक्ट यूज़ होते हैं और आपको उन प्रोडक्ट के बारे में पता नहीं है, तो उसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कि hairstyling में कौन से कौन से प्रोडक्ट यूज़ होते हैं। आपके पास क्लाइंट आता है, आपको नहीं पता है फेस शेप के हिसाब से कैसे hairstyle बनाने चाहिए, तो उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। मार्केट में मशीनें परचेज़ करने जाते हैं और आपको नहीं पता है क्या चीज़ देख के मशीनें परचेज़ करनी चाहिए, उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो आप ये सारी वीडियोस देख सकते हैं। बस आपको क्या करना है, सिंपल जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसको क्लिक करना है, उसका नीचे जाके आप देखेंगे लिंक दिए हुए हैं, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं। ऐसे लाइनिंग वाले वीडियोस भी बन, लाइनिंग वाले पफ के वीडियोस भी बनाए हुए हैं मैंने। डमी के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है कि अगर आप मार्केट में डमी परचेज़ करने जा रहे हैं तो क्या चीज़ देख कर डमी परचेज़ करनी चाहिए। अगर आपके पास डमी है और आपको नहीं पता उसको कैसे मेंटेन करना है तो उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो अभी आप देख रहे हैं जैसे कि फ्रंट का जो हमने hairstyle बनाया हुआ था खजूरी ब्रेड, दोनों को मर्ज करके रबड़ के साथ हमने यहाँ पे पोनी बना लिया है और उसके बाद से पफ वाला जो हेयर था उसके ऊपर रख दिया है। और यहाँ पे हम फिर दोबारा से खजूरी ब्रेड बनाएंगे।
सेक्शन को टू पार्ट में डिवाइड कर दिया है। और अभी आप देखेंगे लेफ़्ट वाला सेक्शन राइट में ऐड ऑन करेंगे और राइट का सेक्शन लेफ़्ट में ऐड ऑन करेंगे। तो ऐसे ही करते जाना है। और इसके अंदर दोस्तों ख़ास तौर पे आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कहीं भी ऐसा नहीं करना है कि कहीं मोटे आप सेक्शन ले लें, कहीं पतले ले लें। तो इक्वल सेक्शन लेके आप बिल्कुल नीचे जाएं। अगर आप मीडियम सेक्शन ले रहे हैं तो मीडियम सेक्शन नहीं लेके जाएं। अगर आप पतले सेक्शन ले रहे हो तो पतले सेक्शन लेके जाएं नीचे। यानी कि आप कहीं मोटे सेक्शन ले रहे हैं, कहीं पतले ले रहे हैं तो वो बहुत अनइवन सी ब्रेड नज़र आएगी जब आप उसको बनाएंगे तो। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ऐसे आपको आराम आराम से बना के बनाते हुए जाना है। और सिंपल है, इजी है, टू लेयर ब्रेड है ये, खजूरी ब्रेड, तो आप इसको इजीली बना सकते हैं और कम टाइम में आप इस इस hairstyle को अपने क्लाइंट को दे सकते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर हमने ज़्यादा लेयर को बाहर की तरफ नहीं निकाला है, हल्का हल्का सा विजिबल होने के लिए हमने हल्का हल्का सा लेयर को बाहर की तरफ निकाला है, ज़्यादा इसको बाहर नहीं निकाला है लेयर को, ताकि जो लेयर है ज़्यादा विजिबल हो, इसलिए हल्का हल्का सा बस पकड़ के उसको आ, उसको बाहर की तरफ निकाला है। और उसके बाद से यहाँ पे हम रबर से पोनी बना लेंगे और स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे में यूज़ कर रहा हूँ टाफ्ट फाइव नंबर होल्ड। और पफ के ऊपर भी आप लाइन बना सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे लाइंस बनाए हुए हैं, तो आप पफ के ऊपर भी लाइंस बना सकते हैं। और दोस्तों आज का आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन जरूर दबाएं। और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रखा तो प्लीज़ वहाँ पे भी जाके फॉलो करें, हमारे सेम इसी नाम से magic techniques by Chandraprakash Patel के नाम से फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों लास्ट में हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होती है आप मेरे को बेझिझक मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। मेरा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. Thank you very much video देखने के लिए।